हेलो गाईज, वेलकॉम डूड़की असर यूटिव चनल और गैस कि आपका बजट है 15,000 का और आपको एक बहुत ही कमाल का इंड़ोई स्मार्टफोन परचेस करने है तो आप बहुत ही साइफ वीडियो पर आओ क्योंकि आज की स्वीडियो में मैं आपको पताने वाला हो यह अब यहां पर वीडियो स्मार्टफोन डिल्स दोनों के बारे में बताया है अगर आपने चेक आउट नहीं करें तो डिस्क्रिशन में और बिन कमेंड में लिंक दे दूँगा यह वीडियो देखने के बाद आप चेक आउट कर सकते हो आपको सेल के रिकार्डिंग सारी स्म यहां पर यहां पर यह स्टार्ट होता है 15,000 की प्राइस पॉइंट प्राइस पॉइंट के लिए स्पेशल यह काफी बढ़िया स्मार्टफोन रहता है क्योंकि यहां पर आपको 6.4 एंच का एक सूपर अमलेट डिस्प्लेय मिलता है फॉल एच्डी प्लस रिश्मिशन के साथ में 6GB RAM है UFS 2.1 स्टोरिज टाइप है 64 Megapixel का COD केमरे का सेटप है 6000 एमेज की Monster बैटरी है फास जर्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाते है एक्सिनोस का 9611 का चिपसाइट है जो के डीसंट परफॉर्मंस करके आपको दे देता है तो कुल मिला के अगर आप देखोगे तो काफी बड़िया स्मार्ट फोन है Samsung M31 तो अगर आप Samsung लबा रहे हो और आपका 15,000 रुपे के आसपास का बजट है डेफिनेटली आप M31 के साथ में जा सकते हो काफी बड़िया स्मार्ट फोन है आपको 15,000 रुपे में आसानी से 464 वाला विरियन देखने को मिल जाता है अगर आपको AMOLED डिस्प्ले के साथ में एक अच्छा All-Rounder स्मार्ट फोन चीए है तो अभी भी आप 15,000 का बजट है तो आप ये फोन को देख सकते हो क्योंकि यहाँ पर आपको फ्रेंड में और बैक में एक्च्छल ग्लास मलता है गुरे ग्लास 5 के साथ में, बिल्ड कॉरिटी, डिजाइन काफी अमेजिंग है यहाँ पर भी आपको एक सूपर AMOLED डिस्प्ले मिलता है वाटर डॉप नॉच के साथ में, वो भी फुल एच्डी प्लस रिजूचिन के साथ में एस वेलेस टिपल काट स्लॉट देखने को मिल जाते है 64 मेगापिक्सल का काट कैमरे का सेटप है स्नैप रेगन का 712 देखने को मिल जाता है जो के काफी अच्छा प्रोसेजर है यह प्राइस पॉइंट पर है एस वेलेस वुक चार्जिंग का आपको यहाँ पर सुपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और एंड्रोइड 10 का भी अप्डेट यहाँ पर रॉलाउट बना स्टार्ट हो चुक है तो कुल मिला कि अगर आपका 15,000 का बजट है आपको एक आल डाउंडर स्मार्ट फोन चीए AMOLED डिस्पले के साथ में और Realme ब्रैंड आपको पसंद दे और आपको ग्लास बोडी वगरा साथ में चीए तो डेफिनेटल जो आप Realme XT को चेक आउट कर सकते हो काफी अमेजिंग डिल यहाँ पर आपको देखने को मिलती है घाईस थर्ड नमर पर हमारी लिसमें जो स्मार्ट फोन आता है या गेन आता है Realme की दरफ से Realme 6 रिसंटली कुछी दिन पहले यहाँ पर यह लॉंच हो है जो बेस फरेंड है 464 आपको 13,000 पर में देखने को मिल जाता है और 4,000 प्राइस पॉंट अमेजिंग किला डिवाइस आप इसे बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पर आपको डिजाइन काफी जबहज़स देखने को मिलता है ग्लॉसी पैनल के साथ में यहाँ पर यह फॉन की जान है क्योंकि पंच होल तो मिलता है 6.5 इंच के साथ में लेकिन यहाँ पर आपको 90 Hz का रिफ्रेश एट वाला डिस्प्ले मिल जाता है जो कि सबसे चीपे स्मार्टफोन है इतने है रिफ्रेश एट वारी स्क्रीन के साथ में आपको रियल्मी के स्मार्टफोन अगेन बोलूगा पसंद आते है तो डेफिनेटली जो आप रियल्मी 6 को चेक आउट कर सकते हो 13,000 पर मैं आइकेन से कररेंटली सबसे बैस स्मार्टफोन है डेफिनेटली आप यहाँ पर यह फोन को चेक आउट कर सकते हो यह वाला पार्ट मैं थोड़े टाइम बाद यहाँ पर शूट कर ला हूँ इसलिए आपको थोड़े वो चेंजे टीशेट में और लुक्स अगरा में देखने को मिल रहे रहेंगे बिकोज अप सम्रीजन वाहाँ पर मिझे जो शूट है वो स्टॉप करना पड़ाता चलिए अब यहाँ पर नमबर सेकेंड वाले स्मार्ट फोन के बारे में बात कर लेता है यहाँ आता है आपका रेडमी की तरफ से रेडमी नोट 9 प्रो मैक्स रिसंटी लॉँच हुआ है यहाँ पर इसका जो बेस विरिंड है 664 से यहाँ पर स्टार्ट होता है प्राइस पॉइंट जो रखी गई हो रखी गई यह 15,000 रुपए और प्राइस पॉइंट एक आल रांडर स्मार्ट फोन आप इसे बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पर आपका अगेन फ्रेंड में और बैक में एक्च्वल ग्लास मिल जाता है गोरे ग्लास 5 के साथ में दिखने में काफी जबर्दा स्मार्ट फोन है 6.67 इच का बड़ा सी डिस्प्ले मिलता है वो भी संटर पंच होल के साथ में तो डिस्प्ले भी यहाँ पर यह फोन का काफी अच्छा है 90 हर्ट देते था और अच्छा रह सकता था साथ में आपर आपको टिपल कार्ट मिलता है UFS 2.1 स्टोरेज टाइब दिया गया है एस वेले स्टैब रेकेन का 720 देखने को मिल जाता है नैवीट के सपोर्ट के साथ में 64 मेगा पिक्सल का आपको कौड कैमरे का सेटप मिल जाता है 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरे है यहाँ पर आपको 5020 एमेच की बैटरी दे तो डेफिनेटली जो आप रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स को देख सकते हो काफी अच्छा स्मार्टफोन यहाँ पर श्वामी ने लॉंच कर रहा है और हाँ अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहे तो डेफिनेटली जो चैनल को जाके सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक कर और आप में से बहुत सारे लोग ने गैस कर भी चुके होंगे 15,000 पर में जो सबसे बैस स्मार्टफोन है यह आपका Poco X2 यह आप बहुत सारे लोग बलेंगे बाई 64 वाला वीरियंट जो 16,000 रुपे का है तो हाँ 15,000 जो इन्वेस कर सकते है वो 16,000 अगर आपको अच्छा स ग्लास मिल जाता है गुरेट ग्लास 5 के साथ में एस वेलेस डिस्प्ले यहाँ पर आपको 120 हर्ट का डूवल पंच होल के साथ में देखने को मिलता है जूके यह ब्राइस में पर इतना हाई रिफ्रेश येट वाली डिस्पूल है यहाँ पर कोई भी ब्रेंड प्रोइड न मिल जाती है स्नैप ड्रेगन का सेवें 30 जी है 27 वाट की फास्ट रजिंग का सपोर्ट है आयर ब्लस्टर भी देखने को मिल जाता है तो अगर आपको 15,000 का बजट है 16,000 का बजट है और आपको सबसे बैस स्मार्टफोन करेंटली इंडिया में चैच है वो कैमरास की बात हो या परफॉर्मंस की बात हो डिजाइन की बात हो डिस्पली की बात हो तो डेफिनेटली मुझे नहीं लगता पोको एकस्टू से बैटर डील आज की डेट में आपको इंडिया में 15-16,000 की रेंज में देखने को मिलेगी तो नमबर वन पोजिशन पर अभी करेंटली जो है वो है हमारा किंग स्मार्टफोन पोको एकस्टू तो यह थी मेरी लिस्ट आपको लिस्ट आप सहमत हो अगर सहमत हो तो कमेंट्स अखरके ज़रूर बताना और नहीं भी हो आपको लगता है ऐसा कुछ उपर नीचे होना चीए तो वह भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में जा